देखिए मित्रों, आज हम बात करेंगे झाड़ू और पोछा के बारे में। आप जब पहली बार प्रेग्नेंट होती हैं तो आपको कुछ पता नहीं होता कि आपको क्या करना है और क्या नहीं। और अगर आपके साथ अनुभवी महिला नहीं है तो आपको कभी-कभी बहुत ही समस्या का सामना उठाना पड़ता है। तो आज हम बात करेंगे कि आप पहले के तीन महीने यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर और सेकेंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर में कितना और क्यों झाड़ू पोछा करना चाहिए, या फिर ये झाड़ू पोछा आप कितना कर सकती हैं। चलिए बात करते हैं पहले ट्राइमेस्टर की, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा महीना की। <clears throat> ये तीन महीना आपके लिए काफ़ी क्रिटिकल होता है, क्योंकि इस समय आपका गर्भ पहले भ्रूण रहता है और भ्रूण से धीरे धीरे बड़ा होता है और आपकी बॉडी इसे धीरे धीरे एडजस्ट कर रही होती है। इसलिए आप इस समय झाड़ू पोछा या कोई हैवी काम करेंगी तो मिसकैरेज की संभावना बढ़ जाती है। इस समय आप आप फिजिकल रिलेशन से भी बचें, ये भी आपको नुकसान करती है। अगर इस समय आपको अपने पेट पर कोई भार नहीं लेना है, इस बात का आपको ख्याल करना है, क्योंकि इस समय आपको नहीं पता कि आपके जुड़वा बच्चे हैं या फिर आपके प्लेसेंटा में कोई कमी है या फिर आपका यूट्रस कमज़ोर है, तो इसलिए आप इन सब बातों का ख्याल कीजिए। और आप जब एक बार डॉक्टर के पास चली जाएंगी और आपको डॉक्टर हर चीज़ और हर बात कंफर्म कर देंगे तो आपको कोई दिक्कत या फिर कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन इस समय आपको इन सब चीज़ों को अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं दूसरा ट्राइमेस्टर के बारे में, यानी कि फोर, फाइव और सिक्स मंथ के बारे में। इस समय आपको हर बात पता होता है, क्योंकि आप अपने डॉक्टर से एक सोनोग्राफी करवा लेती होती हैं और आप अपने डॉक्टर के पास विजिट भी कर ली होती हैं, इसलिए आपको कोई भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इस समय सही पोजीशन, यूट्रस का सही होना या फिर आपके जुड़वा बच्चे हैं या नहीं, यानी कि डॉक्टर आपके साथ आपको सारी जानकारी दे देता है। तो इस समय आप का कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो आप झाड़ू पोछा या कोई भी आराम से काम कर सकती हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि कोई काम आप जल्दबाजी में न करें और ना ही आप केयरलेस होकर करें, क्योंकि आप ये मत सोचें कि आप ऐसे ही हैं। आप एक गर्भवती महिला हैं, आपके अंदर एक शिशु पल रहा है, तो इस बात को आपको हमेशा ही ख्याल और ध्यान रखना है। और अगर आप झाड़ू पोछा इस समय करते वक्त थक जा रही हैं तो आप एक अपने कमरे का ही झाड़ू पोछा कीजिए, बस यानी कहने का मतलब थोड़ा ही कीजिए, लेकिन कीजिए ज़रूर। झाड़ू पोछा से आपका जो यूट्रेस है या फिर पेल्विक एरिया है वो मुलायम मुलायम और लचीला होता है। और जब आपका पेल्विक एरिया मुलायम और लचीला होगा तो आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में कोई समस्या नहीं उत्पन्न होगी। अब बात करते हैं तीसरे ट्राइमेस्टर के बारे में, यानी कि सात से लेकर 9 मंथ के मंथ तक। इस समय आपका पेट काफ़ी ज़्यादा निकला होता है और आपका बेबी काफ़ी वेट गेन कर लेता है, तो आपको इस समय बैठने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ जाएगा। लेकिन फिर भी आप इजीली बैठकर पोछा लगा सकती हैं, थोड़ा ही लगाइए वक्त पर लगाइए ज़रूर। जैसे ही आपका आठवां या नौवां महीना लगता है तो और आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो आप स्कोटिंग एक्सरसाइज ज़रूर करें। स्कोटिंग का मतलब है पहले उठें, इसके बाद फिर बैठें, फिर उठें, फिर बैठें। आप रनिंग कर सकती हैं। रनिंग का मतलब ये नहीं होता है कि आप एक ही बार दौड़ें, लेकिन आप जब टहल रही हैं तो थोड़ा तेज़ गति में टहलें, इसको रनिंग कह, कह बोलते हैं। या फिर टहल सकती हैं। इससे आपके पेल्विक एरिया के मसल्स काफ़ी लचीले होंगे और सर्विक्स का मुंह खोलने में काफ़ी मदद करता है। आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें कि अपने आप को थकाती रहें नॉर्मल डिलीवरी के चक्कर में, ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। आप बीच बीच में आराम भी करती रहें। आप बहुत बार अनुभवी महिलाओं से सुना होगा कि झाड़ू पोछा करने से बच्चेदानी का आसानी से खुलता है, क्योंकि ये भी एक प्रकार का एक्सरसाइज ही है। सही तो ये बात सही है। मैं भी अपने अनुभव के अनुसार ही आपको बता रही हूँ, क्योंकि मेरा भी जब बच्चा होने वाला था तो मैं घर का सारा काम करती थी और नॉर्मल डिलीवरी हुआ है। तो आप भी ऐसा बिल्कुल भी करिए। आप बटरफ्लाई एक्सरसाइज करें, आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करें। जबकि आप नॉर्मल डिलीवरी के लिए जाएंगी तो आपको सांस लेने और छोड़ने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगा, तो आप ब्रीथिंग एक्सरसाइज ज़रूर करें। अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब और लाइक किए बिना बिल्कुल भी ना जाएं और कमेंट ज़रूर करना। और आपका पूरा वीडियो देखने के।